हेलो फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करेंगे the country wife written by William Wycherley. William Wycherley एक इंग्लिश ड्रामेटिस्ट थे रिस्टोरेशन पीरियड के, और आज हम डिस्कस करने वाले हैं the country wife. ये एक restoration_comedy है जिसे कॉमेडी ऑफ मैनर्स नाम से भी जाना जाता है। इसे फर्स्ट टाइम पब्लिश किया गया था 1675 में। इसका सेटिंग जो है वो है लंदन, और इसकी थीम्स जो है वो है hypocrisy, town and country, innocence versus experience, marriage, game of love, extra marital affairs. ये सब कुछ हमें इस प्ले में देखने को मिलता है। इसे लिखा गया है पांच एक्ट्स में। अब मिलते हैं इस प्ले के इंपॉर्टेंट कैरेक्टर्स से। सबसे पहले हैरी हॉर्नर, जो कि एक नोटोरियस लंदन रेक है, मतलब एक बदनाम बंदा है लंदन में का, जिसके कई सारे एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स हैं। जैक pinchwife, ये एक मिडल एज्ड बंदा है जो कि लंदन में रहता है। इसकी अभी अभी शादी हुई है एक लड़की से जो कि country साइड को बिलोंग करती है। जैक pinchwife की बीवी का नाम है मार्जरी pinchwife, ये यंग है और इनोसेंट है। एलिथिया pinchwife, ये जैक pinchwife की छोटी बहन है और इसकी शादी होनी बाकी है। ये एंगेज्ड है स्पार्किश नाम के बंदे के साथ। फ्रैंक हारकोर्ट और मिस्टर डॉरीलैंड, ये हैरी हॉर्नर के दोस्त हैं जो प्ले में कई बार हमें उसके साथ में बातें करते हुए नजर आते हैं। मिस्टर स्पार्किश ये एक शैलो फुलिश प्ले बॉय है, फैट है, अपने आप को बहुत होशियार समझता है, लेकिन ये बिल्कुल भी होशियार नहीं है। ल्यूसी ये क्लेवर सेंसिबल मेड सर्वेंट है एलिथिया pinchwife की। जैस्पर फिजेट ये एक लंदन में रहने वाला बंदा है, अपर क्लास को बिलोंग करता है। इसकी वाइफ का नाम है लेडी फिजिट, जो कि इससे एज में काफ़ी छोटी है। डेंटी फिजिट ये जैस्पर फिजिट की छोटी बहन है और जिसकी शादी नहीं हुई है। मिस्ट्रेस स्क्विमिश ये एक यंग अनमैरिड वुमन है जो कि अक्सर इस लेडी फिजिट और डेंटी फिजिट के साथ में रहती है। ये तीनों अपने आप को मेंबर ऑफ वर्चुअस गैंग बताते हैं, मतलब ऐसी औरतें जो बहुत ही शरीफ है। द क्वैक ये एक डॉक्टर है जो कि हैरी हॉर्नर का काफ़ी साथ देता है। ओके, अब शुरू करते हैं इस प्ले की समरी। फर्स्ट एक्ट की शुरुआत होती है जहाँ पर हमें दिखाया जाता है कि हैरी हॉर्नर जो वो बात कर रहा है डॉक्टर के साथ में, द क्वैक के साथ में, और उसके साथ में एक ट्रिक शेयर कर रहा है। वो चाहता है कि डॉक्टर उसकी उस ट्रिक को, उस अफवाह को समाज में फैलाने में मदद करे। वो ट्रिक ये होती है या वो रूमर ये होती है कि हैरी हॉर्नर जो है वो सबको ये बताना चाहता है, समाज में ये अफवाह फैलाना चाहता है कि उसे कोई डिसीज़ हुआ था, सेक्स से रिलेटेड सेक्सुअल डिसीज़ उसे हुआ था, जिसके ट्रीटमेंट के दौरान वो नपुंसक हो गया। ओके, और डॉक्टर जो है वो इस चीज़ पर अगर हामी भरते तो कोई शक नहीं रहेगा। अब वो ये अफवाह इसलिए फैलाना चाहता है कि उसके दो रीज़न है। पहला तो रीज़न ये है कि वो चाहता है कि जब भी वो अपर क्लास सोसाइटी के लेडीज़ से मिले तो उन लेडीज़ के हस्बैंड या उन लड़कियों की फैमिली वाले उसे ना रोके, उन लड़कियों को पर भी कोई रोक टोक ना लगाएं। और दूसरी बात ये होगी कि जब ये लेडीज़ हैरी हॉर्नर के साथ में टाइम स्पेंड करेगी तो कोई उन पर डाउट नहीं लेगा। ओके, तो ये दो चीज़ें होती है, क्योंकि जैसे मैंने आपको बोला कि हैरी हॉर्नर जो इसके कई सारे अफेयर्स होते हैं, तो फैमिलीज़ जो होती है लंदन में कि अपर क्लास फैमिलीज़, वो इस हैरी हॉर्नर से अपनी लड़कियों को और बहुओं को दूर रखती है। तो हैरी हॉर्नर चाहता है कि उन लेडीज़ तक वो आसानी से पहुँचे, जिसके लिए वो अफवाह फैलाना चाहता है कि वो नपुंसक है, क्योंकि अगर वो नपुंसक होगा तो फैमिली और हस्बैंड जो है वो कोई रोक टोक नहीं लगाएंगे। अब सर जैस्पर फिजिट जो है ये आता है इतने में हैरी हॉर्नर के यहाँ अपनी वाइफ को लेकर, और वो बोलता है कि हॉर्नर को जो है वो, क्योंकि उसे वो अफवाह पता चलती है हैरी हॉर्नर के बारे में, और जैस्पर फिजिट जो वो इमीडिएटली उस पर बिलीव कर लेता है कि हाँ अभी हॉर्नर जो है वो नपुंसक हो चुका है। तो वो अपनी वाइफ को इसकी कंपनी में छोड़ने के लिए तैयार हो जाते हैं कि आगे कभी भी जब भी लेडी फिजिट को किसी कंपनी की ज़रूरत होगी तो हैरी हॉर्नर के साथ में इसको रखेगा, क्योंकि ये एक नपुंसक है, तो अगर ऐसा बंदा मेरी वाइफ के साथ में टाइम स्पेंड करता है तो देयर इज़ नो हार्म। इसके बाद में जैस्पर फिजिट और उसकी वाइफ जो है वहाँ से चले जाते हैं और हॉर्नर के दो दोस्त वहाँ आते हैं, फ्रैंक हारकोर्ट और मिस्टर डोरिलन। वो औरत, शराब और दोस्ती के बारे में बातचीत करते हैं। इतने में वहाँ पर मिस्टर स्पार्किश आ जाता है। वो अपनी जो बुद्धि है उसका प्रदर्शन करता है, जो कि उसमें थोड़ी भी नहीं है, जिसकी वजह से ये तीनों तीनों दोस्त जो बोर हो जाते हैं और उसे वहाँ से भगा देते हैं। इसके बाद में जैक pinchwife वहाँ पे आता है और हॉर्नर से मिलता है। बातों ही बातों में हॉर्नर जो है वो जैक pinchwife से कहता है कि उसने उसे थिएटर के बाहर देखा था अपनी न्यूली मैरिड वाइफ के साथ में। अब pinchwife ये सुनकर काफ़ी अनकंफर्टेबल हो जाता है, क्योंकि जैसे मैंने आपको कहा कि हॉर्नर जो है वो बदनाम बंदा है, तो ये pinchwife जो है वो थोड़ा डर जाता है, क्योंकि उसकी बातों से, मतलब हॉर्नर की बातों से pinchwife को ये पता लगता है कि हॉर्नर जो है वो उसकी न्यूली मैरिड वाइफ की तरफ कहीं ना कहीं अट्रैक्ट हुआ है करके। अब हॉर्नर जो है वो इन तीनों के साथ में डिस्कस कर रहा होता है, मतलब pinchwife और हारकोर्ट और मिस्टर डॉरिलन, इनके बीच में बातचीत चल रही होती है। तो इस डिस्कशन के दौरान pinchwife का जो है औरतों की तरफ कितना कैसा रूखा रवैया है वो पता चलता है। अब हॉर्नर जो जब ये बताता है कि उसने उसकी वाइफ को थिएटर के बाहर देखा है तो वो वहाँ से चला जाता है pinchwife. इसके बाद में शुरू होता है एक्ट सेकेंड। यहाँ पर मार्जरी जो है वो दिखाई देती है अपनी सिस्टर इन लॉ अलिथिया से कंप्लेंट करते हुए अपने हस्बैंड के बारे में, pinchwife के बारे में, कि वो उसे काफ़ी ज़्यादा रोक टोक लगाता है, उसे बाहर नहीं जाने देता। अगर वो उसे ऐसा ही कमरे में बंद करके रखेगा तो लंदन में की खूबसूरत जगह है वो कैसे देखेगी। मार्जरी बातों ही बातों में अपनी सिस्टर इन लॉ एलिथिया को बताती है कि कल वो थिएटर गए थे तो वहाँ पर की जो आर्टिस्ट थे उन्होंने बहुत अच्छा परफॉर्म किया। इतने में वहाँ pinchwife आता है और बताता है कि ये कितना ज़रूरी है मार्जरी के लिए या औरतों के लिए कि उन्होंने घर में ही रहना उनके लिए सेफ़ है।
इस दौरान वो बताता है कि पिंच pinchwife जो वो बताता है अपनी वाइफ मार्जरी को कि एक जो बंदा है लाइसेंशियस बंदा जो कि बदनाम है लंदन की सोसाइटी में, उसने कल मार्जरी को थिएटर के बाहर देखा और वो कहीं ना कहीं उसे पसंद करता है, ऐसा मुझे उसकी बातों से लगा। मार्जरी जब ये सुनती है तो दिल ही दिल में वो खुश हो जाती है और उसके एक्सप्रेशंस देखकर pinchwife उसे तुरंत लेकर दूसरे कमरे में ले जाकर लॉक कर देता है। इतने में वहाँ स्पार्किश आता है जिसकी शादी एलिथिया से होने वाली है नेक्स्ट डे इटसेल्फ। तो वो अपने साथ में एक बंदे को लेकर आता है जिसका नाम होता है हारकोट, जो कि हैरी हॉर्नर का दोस्त है। जैसे ही हारकोट एलिथिया को देखता है वो उसे पसंद करने लगता है और वो स्पार्किश के सामने ही एलिथिया के साथ में फ्लर्ट करता है, लेकिन स्पार्किश को कुछ समझ में नहीं आता। एलिथिया काफ़ी कोशिश करती है ताकि वो स्पार्किश को गुस्सा दिला सके, उसे समझा सके कि देखो तुम्हारा दोस्त तुम्हारे सामने मेरे साथ में फ्लर्ट कर रहा है, लेकिन स्पार्किश की मुड़ बुद्धि में कुछ भी नहीं जाता है। जब वहाँ से हारकोट और स्पार्किश चले जाते हैं तो pinchwife के घर में तीन लेडीज़ आते हैं, लेडी फिजिट, डेंटी फिजिट और मिस्ट्रेस मिस्ट्रेस क्विमिश। वो आकर मार्जरी से मिलना चाहते हैं क्योंकि वो न्यूली मैरिड है, लेकिन pinchwife जो है वो अपनी नई नवेली दुल्हन से किसी को मिलने नहीं देता, वो उनको वहाँ से वापस भेज देता है। जिसके बाद में ये लेडीज़ जो है वो एक दूसरे से बातचीत करती है pinchwife के खिलाफ कि कितना जलस बंदा है और कैसा इल्ट्रेट करता है अपनी वाइफ को। फिर वो बोलती है कि अपर क्लास सोसाइटी में लंदन के ऐसा ही होता है। वो लेडीज़ ये भी बोलती है कि अगर हम व्यभिचार करते हैं, मतलब अगर हम एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर करते हैं तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस वो पता नहीं चलना चाहिए, जब तक वो सीक्रेट है तब तक कोई इश्यू नहीं है। सर जैस्पर जो है वो हॉर्नर के पास में लेडी फिजिट अपनी वाइफ, डेंटी फिजिट अपनी बहन और ये स्क्विमिश को वहाँ पर छोड़ के जाता है इसकी कंपनी में। लेडी फिजिट मना कर देती है अपने हस्बैंड से कि मैं ऐसे नपुंसक के साथ में अपना टाइम स्पेंड नहीं कर सकती। तो जैस्पर फिजिट उससे कहता है कि तुम उसके साथ में कार्ड्स खेल सकती हो, पैसे जीत सकती हो। ये सुनने के बाद में लेडी फिजिट मान जाती है। इसके बाद में हॉर्नर जो है वो जैस्पर फिजिट जैसे बाहर चला जाता है तो लेडी फिजिट को ये बताता है कि वो नपुंसक नहीं है, उसने ये सिर्फ अफवाह फैला के रखी है ताकि औरतें उसके साथ में टाइम स्पेंड कर सके। ये जानने के बाद में लेडी फिजिट काफ़ी खुश हो जाती है और वो दोनों सेक्सुअल रिलेशनशिप बनाने का डिसाइड करते हैं। इसके बाद में शुरू होता है एक्ट थर्ड, जहाँ पर मार्जरी एलिथिया से अगेन कंप्लेंट करते हुए नजर आती है अपने हस्बैंड को लेकर कि उसने कितने रेस्ट्रिक्शंस लगा रखे हैं उस पर। इतने में वहाँ pinchwife आता है और बताता है कि एलिथिया की शादी जब स्पार्किश से हो जाएगी तो उसके बाद में वो मार्जरी को लेकर country साइड वापस चला जाएगा। मार्जरी सुनकर बहुत ज़्यादा विरोध करती है और वो कहती है कि नहीं, वो लंदन में रहना चाहती है, वो अब्रोड जाना चाहती है, खूबसूरत जगहें देखना चाहती है। pinchwife जो है वो मान जाता है और वो डिसाइड करता है कि वो मार्जरी को घर के बाहर घूमने के लिए लेकर जाएगा, लेकिन भेस बदल कर वो उसे एक लड़का बनाएगा और मार्जरी का भाई बोलकर इंट्रोड्यूस करवाएगा सोसाइटी में।
तो वो ऐसा ही करता है pinchwife, वो अपनी बहन एलिथिया और मार्जरी को डिस्गाइज एक लड़की के रूप में भेस बदल कर बाहर लेकर जाता है। अगले सीन में हमें दिखाई देता है कि हारकोर्ट, हार्नर और डोरिलेंट ये तीनों दोस्त बातचीत कर रहे होते हैं न्यू एक्सचेंज के पास में। तब हारकोर्ट जो है वो हॉर्नर को बताता है कि वो एलिथिया से प्यार करता है और वो चाहता है कि स्पार्किश की उसके साथ में शादी ना हो। तो हॉर्नर उसे ये सलाह देता है कि तुम स्पार्किश को ही एज अ कवर यूज़ करो क्योंकि वो वैसा भी मूर्ख है और उसी के ज़रिए तुम एलिथिया के करीब जा सकते हो। तो इसके बाद में वहाँ पर स्पार्किश के सॉरी इसके बाद वहाँ पर pinchwife, एलिथिया, स्पार्किश और डिस्गाइज्ड मार्जरी आते हैं। हॉर्नर जो है वो काफ़ी मार्जरी के क्लोज चला जाता है, उसे किस भी करता है क्योंकि pinchwife ने तो उसे एज अ मार्जरी का भाई इंट्रोड्यूस करवाया है। तो pinchwife कुछ बोल भी नहीं पाता, वो हेल्पलेस हो जाता है। वो कैसे बताएगा ना कि ये मार्जरी है, उसका भाई नहीं है, क्योंकि उसी ने उसे भेद भेद बदल बदल कर लाया हुआ है। इसके बाद में हारकोर्ट जो है वो अपना लव एक्सप्रेस करता है एलिथिया के लिए स्पार्किश के सामने ही, लेकिन कुछ इस तरीके से कि स्पार्किश को कुछ समझ में नहीं आता और एलिथिया सब कुछ समझ जाती है। अगेन एलिथिया जो वो स्पार्किश को वार्न करने की कोशिश करते हैं कि हारकोर्ट जो है वो मुझे तुमसे अलग करने की कोशिश कर रहा है, लेकिन स्पार्किश कुछ भी नहीं सुनता। इसके बाद में pinchwife का जैसे ही ध्यान हटता है, हॉर्नर जो वो मार्जरी को लेकर वहाँ से गायब हो जाता है। कुछ समय बाद में जब मार्जरी वापस आती है in a disguised form as a young boy, तो उसके हाथ में बहुत सारे गिफ्ट्स होते हैं। pinchwife जो है वो उसको लेकर और अपनी बहन को लेकर वहाँ से चला जाता है और उसे डाउट होता है कि कहीं हॉर्नर ने जो है वो उसे पहचान लिया है मार्जरी को और पक्का दोनों के बीच में जो है सेक्सुअल रिलेशनशिप बना होगा। इसके बाद में सर जैस्पर की एंट्री होती है जो हॉर्नर को लेकर जाने के लिए आया होता है क्योंकि वो लेडी फिजिट के साथ में उसे रखना चाहता है क्योंकि जैस्पर फिजर जैस्पर को कहीं बाहर जाना होता है। इसके बाद में शुरू होता है एक्ट फोर्थ, जहाँ पर हमें दिखाई देता है कि एलिथिया की शादी होने वाली है। She is getting ready for the marriage और ल्यूसी नाम की उसकी मेड सर्वेंट उसे तैयार कर रही होती है। तैयार करते वक्त वो एलिथिया को काफ़ी समझाने की कोशिश करती है कि स्पार्किश उसके लिए अच्छा बंदा नहीं है, बेटर है कि तुम हारकोर्ट के साथ में शादी कर लो। वहाँ पर स्पार्किश आ जाता है एलिथिया के सामने एक बंदे को लेकर जिसका नाम होता है नेड। वो उसे एज अ पार्सन, मतलब जो शादी लगवाता है क्रिश्चियन लोगों में, ऐसा बोलकर उन्हें इंट्रोड्यूस करवाता है। अब एलिथिया तो समझ जाती है कि नेड एक्चुअली कोई और नहीं, हारकोर्ट ही है जो भेस बदल कर आया है, लेकिन स्पार्किश को कौन समझाए, वो कुछ भी सुनने के लिए तैयार नहीं होता है। इधर pinchwife जो है वो मार्जरी से सवाल पूछना चाहता है कि वो हॉर्नर के साथ में कहाँ गई थी और उनके बीच में क्या हुआ। pinchwife जो वो गुस्से में आकर मार्जरी को धमकाता है कि वो उसे मारेगा, पीटेगा और उसे ज़बरदस्ती एक लेटर लिखवाता है और उसमें वो डिक्टेट करता है वो लेटर, जिससे ये पता चलता है कि मार्जरी को हॉर्नर में थोड़ा भी इंटरेस्ट नहीं है। अब मार्जरी जैसे कि pinchwife बोलता है वैसे लेटर लिखती है, लेकिन एनवलप में वो चालाकी से लव लेटर डाल देती है और वो pinchwife को हैंड ओवर कर देती है। pinchwife वो एनवलप लेकर जाता है हॉर्नर के पास में और वो लेटर वो उसे दे देता है। pinchwife के सामने ही वो उस लेटर को ओपन करता है। लेटर पढ़ने के बाद में हॉर्नर को समझ में आ जाता है कि मार्जरी ने बहुत ही चालाकी से हेट्रेड लेटर के बजाय लव लेटर डाल दिया है। pinchwife जो है वो उसे वार्निंग देकर वहाँ से चला जाता है। इसके बाद में हॉर्नर और द क्वैक डॉक्टर के बीच में का एक ब्रीफ डिस्कशन हमें देखने को मिलता है। अगेन pinchwife जो वापस हॉर्नर के पास में आता है, लेकिन इस टाइम वो स्पार्किश को साथ में लेकर आता है। और स्पार्किश और एलिथिया की जो मैरिज होती है, क्योंकि जैसे वो पार्सन जो है वो खुद हारकोर्ट ही भेस बदल कर आया होता है तो उसकी ऑथेंटिसिटी पर डाउट होता है, तो ये मैरिज भी जो है वो ठीक से मतलब ठीक से मैरिज नहीं हुआ होता है, क्योंकि जो पुजारी है वही डाउटफुल है, द पार्सन जो है उसकी आइडेंटिटी डाउटफुल है, तो अभी इनकी शादी दोबारा लगानी पड़ेगी, अभी एक ऑफिशियल पार्सन को लाना पड़ेगा। तो इसके लिए ये जो स्पार्किश और एलिथिया की शादी के लेकर pinchwife जो वो अपना वरी जो है वो डिसअपॉइंटमेंट बोलो या फिर वरी जो है वो एक्सप्रेस करता है। तो हॉर्नर जो है वो उसे बड़ा बुरा लगता है कि एलिथिया की शादी स्पार्किश से नहीं होनी चाहिए, क्योंकि उसका दोस्त जो है वो हारकोर्ट वो पसंद करता है एलिथिया को। pinchwife को लगता है कि हॉर्नर को एलिथिया में इंटरेस्ट है और इसलिए शायद वो ज़रा नाराज़ नज़र आ रहा है। इधर मार्जरी जो है वो फिर से एक लेटर लिखना शुरू करती है हॉर्नर के लिए, लेकिन जब वो लेटर लिख रही होती है तभी वहाँ पर pinchwife आ जाता है और वो बहुत ज़्यादा गुस्सा हो जाता है। वो उसे मारने ही वाला होता है, वो उसे बोलता है कि वो लेटर को लिखना बंद करे और वो मार्जरी वो उस टाइम के लिए उस लेटर को लिखना बंद कर देती है। इतने में pinchwife जो है, यहाँ पर एक्ट फिफ्थ शुरू होता है। pinchwife जो है वो बाद में मार्जरी को उस लेटर को कंप्लीट करने के लिए बोलता है। मार्जरी उस लेटर को कंप्लीट करती है और नीचे एलिथिया का नाम लिखती है। वो मतलब वो ये जताना चाहती है कि ये लेटर वो एलिथिया के बिहाफ पे लिख रही है। pinchwife को ये आइडिया पसंद आता है कि चलो हॉर्नर और एलिथिया की अगर शादी हो जाए तो उसका जो डर है अपनी वाइफ को लेकर वो ख़त्म हो जाएगा। इसके बाद में मार्जरी जो है वो एक प्लान बनाती है ल्यूसी की हेल्प से, उस मेड सर्वेंट की हेल्प से, कि वो एलिथिया के ड्रेस में तैयार हो जाएगी, एलिथिया का भेस लेगी मार्जरी और हॉर्नर के घर जाएगी और मास्क लगा कर जाएगी ताकि किसी को पता ना चले। वहाँ पर वो हॉर्नर से बात करेगी कि वो स्पार्किश से साथ शादी नहीं करना चाहती है और उससे शादी करना चाहती है। अब pinchwife को जब ये पता चलता है तो वो इस आइडिया को एक्सेप्ट कर लेता है और वो खुद अपनी वाइफ को अपनी बहन समझकर हॉर्नर के पास में लेकर भी जाता है। नेक्स्ट सीन में हमें देखने को मिलता है कि मार्जरी जो कि इसके एलिथिया के भेस में तैयार है वो हॉर्नर के घर पहुंच जाती है और वहाँ से pinchwife जो है वो हॉर्नर के घर से निकल पड़ता है पार्सन को ढूंढने के लिए ताकि हॉर्नर और एलिथिया की शादी लगा सके।
अब इतने में वहाँ पर सर जैस्पर एंड आ जाता है हॉर्नर के घर, लेडी फिजिट, डेंटी फिजिट और मिस्टर सॉरी मिस मिस्टर स्क्विमिश को लेकर। तो जैसे ही जैस्पर एंटर करता है तो ये हॉर्नर क्या करता है कि मार्जरी को छुपा देता है कमरे में। फिर वहाँ पर इधर pinchwife जो है उसकी मुलाकात होती है कॉन्वेंट गार्डन में स्क्वर्मिश से, स्पार्किश से, और वो स्पार्किश को बताता है कि एलिथिया जो वो हॉर्नर में इंटरेस्टेड है वो उसका लेटर भी उसे दिखाता है। अब स्पार्किश को बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है। इतने में वहाँ पर एलिथिया भी आ जाती है तो स्पार्किश उसे बहुत कुछ भरा बुला कहता है और वो कहता है कि पैसे के वजह से एलिथिया जो उसमें इंटरेस्टेड थी, अदरवाइज़ उसको उसमें कोई इंटरेस्ट नहीं है। ये सुनने के बाद में एलिथिया को काफ़ी दुख होता है। इधर हॉर्नर के घर लेडी फिजिट, डेंटी फिजिट और मिस्टर स्क्विमिश जो है वो आती है और हॉर्नर के साथ में बातचीत करती है। बातचीत के दौरान जो है वो लेडी फिजिट ये बोल देती है कि हॉर्नर उसका लवर है। तो डेंटी फिजिट और मिस्टर स्क्विमिश जो है वो भी बता देती है कि हार हॉर्नर तो उनका भी लवर है, उनके भी रिलेशन है उनके साथ में। तो तीन तीनों डिसाइड करते हैं कि वो झगड़ा नहीं करेगी और अपना अपना जो सीक्रेट है उसे ऐसे ही रखेगी। इसके बाद में वहाँ पर सर जैस्पर आता है और उन्हें उतने में ये इन्फॉर्मेशन मिलती है कि वो अब वहाँ पर pinchwife भी आ रहा है करके एलिथिया और स्पार्किश को लेकर। तो हॉर्नर जो है वो इन तीनों लेडीज़ को और जैस्पर को वहाँ से भिजवा देता है और बाद में वो मार्जरी को बुलाता है और उससे कहता है कि तुम अब वापस घर चले जाओ, तुम्हारा हस्बैंड यहाँ आने वाला है। लेकिन मार्जरी मना कर देती है, वो बोलती है कि अब मैं तुम्हें अपना हस्बैंड मानती हूँ, you are my new husband and I am not going to leave your house. फिर वो मार्जरी को वापस रूम में लॉक कर देता है। उसके बाद में pinchwife आता है एलिथिया, हारकोर्ट और स्पार्किश को लेकर, और साथ में वो एक पार्सन को भी लेकर आता है और ल्यूसी भी साथ में होती है। अब वो पार्सन को वहाँ लेकर इसलिए आता है ताकि हॉर्नर और एलिथिया की शादी लगाई जा सके। अब वो हॉर्नर से पूछता है कि बताओ यहाँ पर एलिथिया आई थी या नहीं। तो हॉर्नर को क्योंकि मार्जरी को बचाना होता है वो हाँ कह देता है कि हाँ एलिथिया यहाँ आई थी। तो हारकोर्ट को बड़ा बुरा लगता है कि अरे ये क्या गेम खेल रहा है, एलिथिया से मैं प्यार करता हूँ। एलिथिया कंफ्यूज हो जाती है कि पता नहीं हॉर्नर क्यों ऐसे बोल रहा है जबकि वो यहाँ नहीं आई थी। सब उसकी तरफ डाउटफुल नज़रिए से देखने लगते हैं, लेकिन सिर्फ हारकोर्ट होता है जो एलिथिया पर कंप्लीट बिलीफ दिखाता है, जिससे एलिथिया को काफ़ी अच्छा लगता है। इसके बाद में हॉर्नर को जो है वो हारकोर्ट कहता है कि तुम ये पूरा मैटर जो है वो क्लियर करो, लेकिन हॉर्नर जो है वो उस मैटर को क्लियर नहीं करता क्योंकि उसे मार्जरी को बचाना होता है। इतने में मार्जरी जो है वो इंटरप्ट करती है और कहती है कि वो हॉर्नर से शादी करना चाहती है। pinchwife ये सुनकर बहुत ज़्यादा गुस्से में आता है और <clears throat> उसके पास में एक तलवार होती है जो वो मार्जरी पर उठाता है उसे मारने के लिए, लेकिन हॉर्नर जो है वो उसे रोक देता है और उसको ही धमकाता है। इतने में वहाँ पे सर जैस्पर आता है और उसे बहुत ही मज़ा आता है सब कुछ मैटर देखकर कि भला हॉर्नर तो एक नपुंसक है, तो उस वो भला किसी के साथ में कोई सेक्सुअल रिलेशनशिप कैसे रख सकता है। तो ये देखकर जैस, जैस्पर को काफ़ी मज़ा आता है, लेकिन pinchwife के चेहरे पे का सीरियसनेस और डर देखकर जैस्पर को भी कहीं ना कहीं ये फियर होता है दिल में कि पता नहीं उसने हॉर्नर के साथ में अपनी बीवी को कितनी बार छोड़ा है और अगर सच में ही हॉर्नर नपुंसक नहीं है तो पता नहीं क्या हुआ होगा। बोलती है कि ये एक्चुअली पूरा प्लान जो था उसमें कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग हुई है। एक्चुअल में ये प्लान था कि स्पार्किश और एलिथिया की शादी तोड़ जी तोड़ दी जाए, ये ल्यूसी का प्लान था, ऐसे ल्यूसी बोलती है। इतने में वहाँ पर डॉक्टर आता है और वो बोलता है कि ये हॉर्नर जो है वो नपुंसक है करके वो कंफर्म करता है। लेकिन सर जैस्पर जो है वो एक्सेप्ट कर लेता है इस बात को इमीडिएटली, लेकिन pinchwife जो है उसे अभी भी डाउट होता है और वो इस बात पर बिलीव करने के लिए तब तक तैयार नहीं है जब तक कि लंदन में का हर एक इंसान इस बात को कंफर्म ना कर ले। मार्जरी जो है वो कंटिन्यू करती है अपनी बात को कि नहीं मैं हॉर्नर से शादी करना चाहती हूँ, लेकिन ल्यूसी जो है वो इंटरप्ट करती है और बोलती है कि नहीं उसका प्लान कुछ और ही था करके, क्योंकि वो एली थी सॉरी वो मार्जरी और pinchwife की शादी बचाना चाहती है। तो ये जो लेडीज़ होती है, मतलब लेडी जैस्पर, जैस्पर की बीवी लेडी फिजिट, डेंटी फिजिट और मिस्टर स्क्विमिश, ये तीनों भी है जो कंफर्म करती है कि हाँ ये हॉर्नर जो है वो इम्पोर्टेंट है, क्योंकि उनको अपना राज जो छुपा के रखना है। तो अंत में ये होता है कि हारकोर्ट जो है वो बहुत ज़्यादा हमें ईगर दिखाई देता है, उत्सुक दिखाई देता है एलिथिया से शादी करने के लिए। pinchwife जो है वो बिल्कुल भी अपनी शादी में खुश नहीं है क्योंकि उसे अपनी वाइफ पर थोड़ा भी भरोसा नहीं है। ल्यूसी जो है वो इंटरप्ट करती है और कहती है कि मार्जरी जो वो काफ़ी इनोसेंट है, वो एक्चुअली अपने हस्बैंड को जेलस फील करवाना चाहती थी, इसलिए वो हॉर्नर के पास में आई। ये एक्चुअली ल्यूसी जो वो सेंसिबल है, वो सिचुएशन को देखकर कोशिश कर रही है कि मार्जरी और pinchwife की शादी जो है वो संभल जाए। मार्जरी जो है उसकी इच्छा नहीं रहते हुए भी वो इस सच को मान लेती है कि हाँ जैसा ल्यूसी बोल रही है वैसा ही प्लान था, वो अपने हस्बैंड को जेलस फील करवाना चाहती थी। pinchwife जो कि एक्चुअली इस चीज़ पर बिलीव नहीं करता है <clears throat> कि ऐसा कुछ हुआ होगा, वो भी रिलेक्टेंटली इस बात को एक्सेप्ट कर लेता है। तो इस तरीके से प्ले जो है वो ख़त्म होता है। अब इस प्ले में एक्चुअली दो तरीके की शादियाँ दिखाई गई है। पहली तो है कि pinchwife की शादी, जिसमें वो हस्बैंड जो है वो अपनी वाइफ को एक अंधकार में रखना चाहता है, इग्नोरेंस के, कि उसके लिए बाहर जाना ठीक नहीं है because he doesn't believe on her. दूसरी वाइफ है जैस्पर फिजिट की, जिसे अपनी वाइफ को देने के लिए वक्त नहीं है। He wants to keep her, he wants to keep his wife engaged with someone else, और उसे ये भी अश्योर करना है कि वो सेक्सुअल रिलेशनशिप में किसी और के साथ में ना जाए। तो ये दो तरीके की शादियाँ हमें दिखाई देती है जहाँ पर कि हस्बैंड जो है वो वाइफ्स का रिस्पेक्ट नहीं करते हैं। अब दूसरा व्यू ये भी है कि इसमें कि लेडीज़ जो है वो फेथफुल नहीं है अपने हस्बैंड के लिए, भले हस्बैंड जैसे भी हो, but even the wives are not faithful to their husbands. तो इस प्ले में हमें कहीं ये नहीं दिखाई देता है कि किसी भी लेडी कैरेक्टर को पनिश किया गया हो या उसके साथ में बुरा हुआ हो।
तो उसकी वजह ये है कि अपर क्लास सोसाइटी में जैसे हस्बैंड्स ट्रीट करते हैं वाइफ्स को, तो उनका इस तरीके से बिहेव करना लाजमी है या क्वाइट नेचुरल है, इस तरीके से यहाँ पर दिखाया गया है। उन्हें पनिशमेंट नहीं दी गई है किसी भी तरीके की प्ले के एंड में। तो ये था प्ले the country wife. अगर आपको एनालिसिस अच्छा लगा हो तो don't forget to subscribe to the channel, hit the like button and share the videos.